हेलो फ्रेंड्स, मैं Satya Pandey Maya creative garden में आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ। दोस्तों, सेफ रहिए, सुरक्षित रहिए और जो मेरे मित्र चैनल में पहली बार विज़िट कर रहे हैं उनसे मैं एक छोटा सा अनुरोध करूँगी कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि मेरी जो भी नई वीडियो हो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके, आप मेरी अगली वीडियो को देख पाएँ। दोस्तों, ये मेरे जो है सर्दियों के थोड़े से पौधे हैं जो मैंने लगाए हैं और कुछ प्लांट मैंने नर्सरी से परचेज़ किए थे तो वही हैं और इन्हें सबको मैंने रिपोर्ट भी कर दिया था और रिपोर्ट करने के बाद देखिए सब में फ्लावरिंग भी स्टार्ट हो चुकी है और ये कितना खूबसूरत लग रहा है। ये देखिए, ये पिटोनिया का फ्लावर और पिटोनिया के फ्लावर बहुत ही खूबसूरत होते हैं, मुझे बेहद पसंद है पिटोनिया का फ्लावर। सर्दियों के मुझे जो प्लांट होते हैं उनमें से सबसे मेरा मनपसंद पौधा पिटोनिया है, फिर गुलदाउदी है। गुलदाउदी भी मुझे बहुत खूबसूरत लगता है, उसमें ढेरों फूल जो है एक ही पौधे में आते हैं। उसी प्रकार पिटोनिया में भी ढेरों फूल आते हैं, बहुत ही प्यारे कलर होते हैं इनके। तो ये सब मैंने जो रिपोर्ट किए थे सब अच्छे से चल पड़े हैं ये पौधे और ये देखिए इनमें फ्लावरिंग भी स्टार्ट हो चुकी है। ये देखिए सारे पिटोनिया के प्लांट हैं और इनमें देखिए सब में जो मैंने सबको रिपोर्ट किया था तो सब में कलियां आ रही हैं और ये जो है अब थोड़े टाइम में इनमें आपको फ्लावर भी देखने को मिलेंगे इनमें भी। और ये देखिए, और यहाँ पर भी मैंने ये रिपोर्ट किया था, ये देखिए तो ये है। और मैंने कुछ जो कैरेंडुला है जो मैंने पिछले साल से के पौधे थे उनमें से मैंने बीज जो कलेक्ट किए थे और उन बीजों से जो है ये पौध मैंने सब तैयार की थी और अब मैंने जो है देखिए उन्हें कुछ प्लांट्स को रिपोर्ट कर दिया है और ये देखिए सबको मैंने जो है रिपोर्ट करके इसमें लगाया है। और आप देखिए ये वही जो हमारे घर में निकलते हैं आटे के बैग, उन्हीं में ही मैंने इनको लगाया है सबको। ये देखिए आप, तो ये काफ़ी बड़ा होता है ये बैग, तो इसमें जो है नीचे सारा वेस्ट मैंने डाला हुआ है, किचन वेस्ट, और उसके ऊपर लगाया है। और ये देखिए तो इसमें मैंने काफ़ी चार या पांच पौधे मैंने इसमें लगा दिए हैं। ये देखिए, और जैसे भी इनकी ग्रोथ होगी और जब इनमें फ्लावर आएंगे, जैसे जैसे इनकी ग्रोथ बढ़ेगी, मैं तो आपसे ज़रूर शेयर करती रहूँगी इनका वीडियो। तो ये देखिए रिपोर्टिंग सब मैं कर चुकी हूँ कुछ प्लांट्स की और कुछ अभी और है मेरे पास में। तो ये कैरेंडुला है और यहाँ पर भी देखिए कैरेंडुला की मैंने इसमें भी रिपोर्टिंग करी है। ये देखिए यहाँ पर भी ये भी कैरेंडुला के प्लांट्स हैं और ये देखिए ये मैंने आटे के ही बैग में लगाया है। ये देखिए, और इसमें भी मैंने किचन वेस्ट डाला है और उसके ऊपर ये प्लांट्स लगाए हैं। ये देखिए, तो मैंने एक उसमें जो है पाँच छः प्लांट लगा दिए, एक दो तीन चार, पाँच छः पाँच छः प्लांट मैंने एक ग्रो इस बैग में लगाए हैं। तो इस प्रकार से देखिए, अगर हमारे पास पॉट्स की कमी है तो हम इस तरीके से भी जो है प्लांट्स लगा सकते हैं। मैं काफ़ी यूज़ कर लेती हूँ इस तरीके के बैग्स का और देखिएगा कि कितनी अच्छी ग्रोथ मिलेगी इन प्लांट्स की और इसमें किचन वेस्ट भी डाला हुआ है मैंने नीचे और जो गार्डन की पत्तियाँ वगैरह जो निकलती हैं वो भी मैंने नीचे डाल दी थी और उसी के ऊपर ये प्लांट मैंने लगाया है। और जैसे जैसे इनकी ग्रोथ होती रहेगी वैसे वैसे मैं इनका अपडेट आपको देती रहूँगी और जब इनमें फ्लावर आप देखेंगे तो बहुत ही खूबसूरत होते हैं इनके फूल, बहुत ही प्यारे येलो कलर में इनमें फ्लावर आता है। मुझे बहुत पसंद है कैरेंडुला, बहुत ही प्यारा कलर होता है इनका। तो ढेरों फूल आते हैं एक ही पौधे में। तो ये थे, ये देखिए ये भी पिटोनिया है। और अभी मैं आज जो है थोड़े से और प्लांट जो है अभी रिपोर्ट करने जा रही हूँ। ये देखिए नेस्टिसियम का है, ये भी बीज के ही द्वारा तैयार किए हैं ये पौधे। मैंने पिछले साल जो मेरे पास नेस्टिसियम के दो प्लांट थे उन्हीं में से ही ये मुझे बीज प्राप्त हुए थे। कुछ आठ या दस बीज थे और जो मैंने इस देखिए वेस्ट उसमें लगा दिए और सारे ही पौधे ग्रो हो गए हैं कैरन नेस्टिसियम के। और आप देखिए कितनी अच्छी ग्रोथ है सबकी, बहुत ही प्यारा होता है इनका कलर, ऑरेंज कलर के इसके भी फ्लावर होते हैं, बंचों में आते हैं इसमें फ्लावर। तो ये भी मुझे रिपोर्ट करना है आज। और देखिए सारे ही बीज जो मैंने लगाए थे इसमें नेस्टिसियम के सभी ग्रो हो चुके हैं। तो आज ये भी काम मुझे करना है, इनको सबको मैं रिपोर्ट करूँगी। तो ये कि अगर सर्दियों के पौधे आप लगा रहे हैं तो आप इन वेस्ट जो डब्बे हों या रसोई घर से निकले हुए पॉली बैग हों, उनमें भी आप जो है लगा सकते हैं पौधे। तो चलिए दोस्तों, ये थी छोटी सी जानकारी और फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। बाय दोस्तों, हैप्पी गार्डनिंग। आज बहुत सारा काम है गार्डन में। चलिए बाय दोस्तों।